Israel-Palestine Conflict के बारे में हम बहुत कुछ देख रहे हैं, सुन रहे हैं, लेकिन अगर इस कॉन्फ्लिक्ट को आप ब्रीफली समझना चाहते हैं तो तीन से चार मिनट मुझे दीजिए and I will try to briefly sum it up. मेरा नाम है Arun Singh और अगर एक लाइन में इस कॉन्फ्लिक्ट को एक्सप्लेन करना हो तो it will be two group of people claiming the same piece of land. But of course it's not that simple, इसमें बहुत सारी लेयर्स हैं। अगर सबसे पहला सवाल आपका है कि वर्ल्ड मैप पर कहाँ है, तो India से अगर आप पाकिस्तान की तरफ देखेंगे on the world map you have Pakistan, Afghanistan, Iran, Iraq and then you have Jordan, और जॉर्डन के साथ है Israel Palestine. और एक साइड पर तो जॉर्डन है ही, बट बाकी साइड्स पर इजिप्ट है, लेबनान है। अब रिलीजियसली डाइवर्स ये रीजन हमेशा से रहा है और फोर्टीन्थ और ट्वेंटियथ सेंचुरी के बीच में ये ऑटमन एम्पायर के अंडर आता था। ऑटमन एम्पायर एक स्टेट थी which included south eastern Europe, western Asia और नॉर्दर्न अफ्रीका। वापस आते हैं नाइनटीन हंड्रेड्स में। अब क्योंकि ये ईस्टर्न मेडिटेरेनियन एरिया था तो जो अरब्स जिनकी पैलेस्टीनियन आइडेंटिटी थी वो you know अलग से अपने आप को आइडेंटिफाई करने लगे and they wanted a separate state of their own. During the same time जो यूरोप के ज्यूज थे वो जायनिज्म एक मूवमेंट था उसे ज्वाइन करने लगे और इस मूवमेंट के हिसाब से Judaism deserved a nation of its own. तो they started looking towards Middle East for that separate nation. फिर हुई वर्ल्ड वॉर वन और ब्रिटिशर्स ने वर्ल्ड वॉर वन के बाद कंट्रोल लिया इस एरिया का and they called it British Mandate of Palestine. अब यहां पर ब्रिटिशर्स ने कई ज्यूज का माइग्रेशन जो है वो इनकरेज किया, यहां ज्यूज का नंबर बढ़ने लगा और बढ़ने लगे ज्यूज और अरब्स के बीच में कॉन्फ्लिक्ट भी। वहीं ज्यूज का ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट भी कॉन्फ्लिक्ट बढ़ने लगा। अब इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए 1947 में यूएन ने इस ब्रिटिश Palestine का डिवीजन प्रपोज किया, जहां पर उन्होंने कहा कि जो 53% एरिया है that can go to Jews and it can be called Israel and 47% can go to Arabs and it can be called Palestine. और वहीं जो जेरूसलम था was called an international spot क्योंकि क्रिश्चियंस, मुस्लिम्स और ज्यूज का यहां पर होली स्पॉट है and of course Britishers exited. लेकिन जो बाकी अरब रीजन्स थे उन्हें ये डिवीजन कुछ भाया नहीं because of course the maximum part of this area went with Jews and was called Israel. तो अरब्स ने वॉर की Israel के साथ, 48-49 में ये वॉर हुई, 1948-49 में, और इस वॉर को Israel ने जीता। और इस जीत का नतीजा ये हुआ कि जो यूएन ने एरिया डेडिकेट किया था टू Israel उससे कई ज्यादा इन्होंने ऑक्यूपाई कर लिया। 1967 में एक और अरब Israel वॉर हुई और इसमें भी Israel ने काफी पैलेस्टीनियन एरिया जो था उसे ऑक्यूपाई कर लिया। दो एरियाज के नाम आपने बहुत ज्यादा सुने होंगे, गाजा स्ट्रिप और वेस्ट बैंक। तो ये दोनों भी इसी एरिया के ही पार्ट्स हैं और ये दोनों भी आ गए Israel के अंडर। खैर इसके बाद बहुत सारे ऐसे पैलेस्टीनियन एरिया थे जहां पर ज्यूज की सेटलमेंट बढ़ने लगी और अगेन कॉन्फ्लिक्ट भी बढ़ने लगे। 1990s में दोनों तरफ के जो लीडर्स हैं उन्होंने ओस्लो अकॉर्ड साइन किया which is kind of a peace agreement. और इसके बाद जो वेस्ट बैंक है जिसका जिक्र हमने पहले भी किया, उसका जो 40% एरिया है that went with Palestinians. उधर जो गाजा स्ट्रिप है वहां से Israel डिसएंगेज्ड और एक एक्सट्रीमिस्ट पैलेस्टीनियन ग्रुप Hamas उसने चार्ज ले लिया इस एरिया का। और आज की डेट में जो आप conflict देख रहे हैं वो काफी ज्यादा जो है is between Hamas and Israel authority. वापस आ जाते हैं 2021 में जो कॉन्फ्लिक्ट्स आप देख रहे हैं उनकी शुरुआत हुई शेख जर्रा से जो जेरूसलम में है, और Israel authority considers East Jerusalem as their area, हालांकि इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज नहीं है। और यहां बहुत सारे ऐसे पैलेस्टीनियन फैमिलीज हैं विच आर फेसिंग eviction, और वहां से जो conflict है वो शुरू हुआ। और उसके बाद Al Aqsa Mosque जो Islam में थर्ड होलीएस्ट साइट है, वहां पर जो है वो वायलेंस की शुरुआत हुई या फिर क्लैशेस की शुरुआत हुई, क्योंकि रमदान के दौरान इवनिंग प्रेयर्स अटेंड कर रहे थे मुस्लिम्स और Al Aqsa Mosque के बाहर Israel पुलिस जो है वो डिप्लॉय की गई, वहां पर क्लैशेस की शुरुआत हुई। और उसके बाद से ऑफकोर्स बहुत सारी और अपडेट्स और कॉन्फ्लिक्ट्स हमें देखने को मिले हैं। उसमें ज्यादा हम डिटेल में नहीं जाएंगे। This video is dedicated to the brief history of this conflict. That's all I had for this video. Arun Singh for NDTV.